दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम HafteKiBaat के साथ मैं Urmilesh. सोचिए दोस्तों, क्या हमारे समाज को बिल्कुल असभ्य, असंस्कृत और हिंसक बनाने का अभियान छेड़ा जा रहा है? आखिर क्या वजह है कि हमारे जो पवित्र त्योहार हैं, चाहे वो धार्मिक त्योहार हों या सार्वजनिक जीवन में पारंपरिक ढंग से मनाए जाने वाले त्योहार हों या सांस्कृतिक उत्सव हों, इन सब में एक तरह से ऐसा लगता है कि सभ्यता को, संस्कृति को, विचार को, भावना को, सबको बिल्कुल छोड़कर और अजीब तरह से इन त्योहारों के प्रति एक अजीब दहशत का माहौल बनाया जा रहा है। दंगों की जो बात है, फसादों की जो बात है, ऐसा लगता है कि इनको सामान्यीकृत बना दिया गया है, एकदम सामान्यीकरण इनका कर दिया गया है। लोगों को ये फर्क उनके बीच से मिटाया जा रहा है कि जीवन में शांति का क्या महत्व है। उनको लगता है कि जीवन का मतलब ही है दंगा फसाद, जीवन का मतलब ही है टकराव, जीवन का मतलब ही है अशांति। एक अजीब तरह का ये माहौल है, ऐसा पहले कभी नहीं देखा गया। दंगे फसाद पहले भी होते थे और अपने देश में बहुत पहले से होते आ रहे हैं। ब्रिटिश हुकूमत ने इनका जबरदस्त इस्तेमाल किया, लेकिन दोस्तों उसको काउंटर करने के हमारे देश में प्रयास भी हुए। कई जगह सत्ताएँ भी करती थीं प्रदेशों में, क्योंकि लॉ एंड ऑर्डर हमारे संविधान के हिसाब से, कानून के हिसाब से प्रांतीय सरकारों की जिम्मेदारी है बुनियादी तौर पर। लेकिन अभी के दौर में देखा जा रहा है कि बड़े पैमाने पर जो सत्ता संरचना है, जो शासन व्यवस्था संभालने की एजेंसियां हैं, उनका भी एक तरह से दिमाग के स्तर पर, चेतना के स्तर पर, समझदारी के स्तर पर, एक्शन के स्तर पर ऐसा लगता है कि वो भी एक अजीब सोच, अजीब मानसिकता से ग्रस्त दिखाई देती हैं सारी की सारी एजेंसियां। ये सबसे बड़ी चिंता की बात है। और दोस्तों, रामनवमी से लेकर हनुमान जयंती तक आप जितने घटनाक्रमों को आप देखें, आप पाएँगे कि इनमें एक चीज कॉमन है और वो ये कि अशांति, टकराव, सांप्रदायिक दुराव, दंगा फसाद, इनका एक सामान्यीकरण आपको दिखाई देता है।
लोग नहीं चाहते। जहांगीरपुरी आप जाइए, चाहे मध्य प्रदेश के खरगोन जाइए, कहीं भी आप जाइए, गुजरात भी जाइए, कुछ एक हलकों को छोड़ दिया जाए तो कहीं भी लोग दंगा फसाद नहीं चाहते। क्यों? क्योंकि लोग इस समय बेरोजगारी, महंगाई, बदहवासी, बीमारी, आशंका कि कब पता नहीं फिर से बीमारी टपक पड़े, इन चीजों से घिरे हुए हैं। सबसे अधिक महंगाई और बेरोजगारी लोगों को मार रही है। ऐसे दौर में भला कौन आम आदमी चाहेगा कि दंगा फसाद हो? और दंगा फसाद वैसे भी आम आदमी नहीं चाहता। आम आदमी के लिए दंगा फसाद सबसे बुरी चीज है। उनका जीवन ठप हो जाता है, उनका काम ठप हो जाता है, उनकी गतिविधियां खत्म हो जाती हैं, उनके बच्चों की पढ़ाई लिखाई, खेल कूद, स्वच्छंद होकर घूमना फिरना सब बंद हो जाता है। जहांगीरपुरी में जितने पत्रकार अब तक गए, उन सबको स्थानीय लोगों ने कहा कि कोई हमारे ब्लॉक का, हमारे आसपास के मोहल्लों का कोई भी व्यक्ति जो दंगे फसाद हुए, जो यहां पर तबाही हुई, जो यहां पर हंगामा हुआ, उसमें कोई आदमी शामिल नहीं था। फिर कौन शामिल था? कौन वे लोग थे? तो जब पत्रकारों ने पूछा उनसे कि वे कौन थे लोग जो आए थे यहां, तो लोगों ने कहा कि वे बाहर के लोग थे। तो फिर लोगों ने कहा क्यों वो आए थे? कहा ऊपर वालों के कहने पर। लोगों ने पूछा, पत्रकारों ने, ऊपर वाले का मतलब क्या है? तो वो साफ बोले, कुछ लोग हिचकिचाते बोले कि कुछ नेता लोग हो सकते हैं। अब कौन नेता, ये डर के मारे कौन बताए, फिर कहीं कुछ ना हो जाए। तो दोस्तों, राम और हनुमान दोनों हमारे देश में, खासकर जो हिंदू समुदाय, जो बहुसंख्यक हिंदू समुदाय है, दोनों में काफी उनका आदर है। मुझे याद है कि जब हम लोग बच्चे थे तो हम लोग किसान परिवार में पैदा हुए थे, तो रामनवमी के दिन हम लोगों को दाल पूड़ी मिला करती थी, छोटे-छोटे बच्चे जब थे, और हम लोग गुलगुले खाते थे, बखीर बनती थी, बड़े खुश होते थे और रामनवमी को सेलिब्रेट करते थे कि इतना अच्छा खाना फिर मिले जल्दी जल्दी, बार बार रामनवमी आवे। हमारे बच-, हम बच्चों के दिमाग में ये बात होती थी। हनुमान जयंती तो खैर उस समय तक नहीं मनाई जाती थी, ये नया फेनामेना है, जो भी हो, लेकिन मेरा कहना है कि बच्चे से लेकर बूढ़े तक त्योहारों को, चाहे वो सांस्कृतिक त्योहार हो, चाहे वो सामाजिक हो, चाहे वो धार्मिक हो, मजे लेकर के सेलिब्रेट करते थे। हमें याद है कि ईद, हर ईद में चाहे वो हिंदू हो चाहे मुस्लिम हो, न केवल गले मिलते थे बल्कि जमकर बच्चों के स्तर पर, थोड़ा बुजुर्ग लोग तो शायद खान पान नहीं करते थे क्योंकि नॉन वेज और मांसाहार भोजन, शाकाहार भोजन का एक वो था, खासकर किसान संस्कृति में, किसान समाज में, लेकिन बच्चे तो खूब जम के खाते थे और मज़ा उसका खूब लूटते थे। लेकिन अब वो दौर ख़त्म कर दिया गया है। ऐसा लगता है कि उसको लोग नहीं चाहते कि समाज में एक दूसरे के साथ सौहार्द हो। जहांगीरपुरी के लोगों की पीड़ा यही है। जहांगीरपुरी के लोग लगातार ये कह रहे हैं कि हमारे एक घर के बगल में एक हिंदू घर है और उसके ठीक बगल में एक मुस्लिम घर है, सामने मस्जिद है और मस्जिद के ठीक सामने हिंदू का घर है और जो मंदिर है उसके बगल में एक मुस्लिम का घर है। लेकिन फिर भी 40 साल 45 साल कहीं किसी को याद नहीं कि कभी कोई टकराव हो। तो फिर ये टकराव कैसे इस बार हो गया? बुलडोजर फिर कैसे पहुंच गए? मैं कहता हूं कि अगर वृंदा कारत, रवि राय और अन्य जो वामपंथी पार्टियों के लोग बुलडोजर के ठीक सामने जाकर अगर न खड़े हो गए होते सुप्रीम कोर्ट का आदेश लेकर, तो क्या तबाही होती? शायद खारगोन को रिपीट किया गया होता। और खारगोन इसलिए दोस्तों मैं कह रहा हूं कि खारगोन में जिन 12-13 से अधिक लोगों के घरों को डिमोलिश किया गया, उनमें ऐसी औरतें, औरत भी थी जो विधवा है और जिसके घर को प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत खड़ा किया गया था। अब शासन जो है अपनी उस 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 बर्बरता, उस हिंसक और उस बेदिमाग कदम के लिए अफसोस तो खैर नहीं जाहिर कर रहा है, लेकिन मुआवजे के स्तर पर उस महिला को फिर से एक घर देने की बात चल रही है। अब आप सोचिए, जहां शासन की एजेंसियां ये काम करें, वहां शासन में बैठे लोग अगर कहीं किसी को उत्प्रेरित करते हैं, किसी को उकसाते हैं, तो उसे आप क्या कहेंगे? जहांगीरपुरी में एक सवाल बहुत महत्वपूर्ण ढंग से उभर कर सामने आया है कि 5 इंच से ज्यादा अगर बड़ा कोई धारदार हथियार है तो उसे उसे ले करके बाहर निकलने, जुलूस निकालने, सार्वजनिक प्रदर्शन की इजाजत नहीं है कानून के हिसाब से। लेकिन वहां कृपाण, तलवार, न जाने क्या-क्या हथियार चमकाए गए जुलूस में, और वो भी 3 जुलूस निकला, 3 जुलूस निकला, सुबह, अरे दोपहर, दोपहर के बाद और शाम को 6 बजे, जब कुछ लोग आ, अपने अपने इबादतगाह में जाकर कोई धार्मिक अपना आ, कार्य कर रहे थे, उनके सामने इस तरह की बात की गई। इसका क्या मतलब है? तो दोस्तों ऐसा लगता है कि इस देश में हमारे समाज के बड़े हिस्से में, अगर साउथ के कुछ स्टेट्स को छोड़ दें तो समूचे इलाके को जो वास्तविक समस्या लोगों की है उससे बिल्कुल काट देने की, बिल्कुल उससे अलग कर देने की एक कोशिश जारी है। दरअसल ये दंगा केवल नहीं है, दरअसल ये केवल फसाद ही नहीं है, ये अशांति ही नहीं है, समाज को गृह युद्ध की तरफ ढकेलने की एक कोशिश इसमें दिखाई देती है कि लोगों को बिल्कुल आपस में लड़ा दिया जाए। लोग लड़ना नहीं चाहते, लेकिन उनको लड़ाने की पूरी कोशिश की जा रही है। अब इंक्रोचमेंट दूसरा एक पहलू है सर दोस्तों, जो मैं शासकीय स्तर पर, जो एडमिनिस्ट्रेशन के स्तर पर कई जगह पर नेताओं के कहने पर इंक्रोचमेंट हो रहे हैं। बाकायदे नेता आदेश देना चाहता है, आदेश दे रहा है, ऐसे आदेशों को सार्वजनिक किया है मीडिया ने। मीडिया दब कर काम करता है, मीडिया डर कर आजकल काम करता है, लेकिन मेन स्ट्रीम मीडिया में भी ऐसे आदेशों को बाकायदा छापा गया है, बाकायदा डिस्प्ले किया गया है, जिसमें पर्टिकुलर पॉलिटिकल पार्टी के लोग बाकायदा आदेश दे रहे हैं नगर निगम से जुड़े अधिकारियों को कि अमुक इलाके के अमुक घरों को डिमोलिश किया जाए या इस इलाके में इंक्रोचमेंट है इसको डिमोलिश किया जाए। तो ये जो आजकल बुलडोजर की कल्चर, अब अब अपने देश में विकास नहीं बुलडोजर की बात चल रही है। पहले था कि विकास, विकास पुरुष आते थे और बताते थे कि विकास की नदी, विकास का एक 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 फव्वारा खुल पड़ेगा जैसे ही वो सत्ता में आएंगे। अब बुलडोजर चल रहे हैं हर जगह। बुल जैसा लगता है कि भारत में इस समय अगर राष्ट्रीय कोई प्रतीक भारत का है तो बुलडोजर है। विदेश से आते हैं कोई प्रधानमंत्री तो उनको भी बुलडोजर पर चढ़ करके मुस्कुराने के लिए कहा जाता है। अब पता नहीं उनकी मुस्कुराहट कैसी लगती है, वो तो बाद में वो अलग बहस का विषय है, लेकिन बुलडोजर को एक प्रतीक बना दिया गया है। और हमने बुलडोजर को खारगौन में देखा, बुलडोजर को जहांगीरपुरी में देखा। अब ये जो बुलडोजर कल्चर है, ये बड़े लोगों के इंक्रोचमेंट पर क्यों नहीं चलती? मैं दावे के साथ कह सकता हूं और शासन की सभी एजेंसियों को मैं चुनौती देता हूं कि आप सार्वजनिक रूप से आप चाहें तो सर्वे करा लीजिए, अपनी कोई भी एजेंसी सर्वे कर ले कि भारत में जमीन जायदाद का सर्वाधिक अतिक्रमण, इंक्रोचमेंट या हड़पने की कार्रवाई किन लोगों ने की है, गरीबों ने या अमीरों ने। आप दिल्ली का उदाहरण देख लीजिए। दिल्ली के साउथ एरिया में, साउथ दिल्ली में जो बड़ी बड़ी पॉश कॉलोनीज हैं, उनका इंक्रोचमेंट का इतिहास कितना पुराना है। क्या कभी बुलडोजर चले? और बुलडोजर निकले भी तो वो कैसे अचानक फिर मुड़ गए? कुछ नहीं हुआ। तो जो बड़े लोग हैं वो तो सड़क पर अपनी सीढ़ियां सीढ़ियां घर की निकाल देते हैं। सबसे अधिक अगर अतिक्रमण है तो कई जगह धार्मिक, जो कथित धार्मिक, कथित धार्मिक मैं कहूंगा, जहां चाहे वहां कोई धार्मिक एक, एक, एक कोई स्थल बना दीजिए और सड़क पर कब्जा कर लीजिए, सड़क के बीचों बीच कोई चीज खड़ी कर दीजिए और आप कहिए कि ये प्राचीन उपासना स्थल है। नहीं, अजीब स्थिति है, प्राचीन इबादतगाह है, इस तरह की चीजें। तो आप इंक्रोचमेंट केवल गरीबों को आप देखते हैं, जिन गरीबों को आपको आवास का प्रबंध करना था, जिन गरीबों को आपको रहने के लिए घर देना है, जो वादा आप चुनाव में करते हैं, हर पॉलिटिकल पार्टीज करती है, तो उनको आप जगह नहीं देते, उनको आप घर नहीं देते, और आप उनकी झुग्गियों को डिमोलिश करके समझते हैं कि भारत सुंदर बन जाएगा, भारत अच्छा लगेगा, भारत तरक्की करने वाले मुल्कों की की, की, की कतार में खड़ा हो जाएगा। लेकिन आप उन लोगों को नहीं छेड़ते जो समंदर, नदी, जंगल, जमीन सब पर कब्जा किए जा रहे हैं, शहरों पर कब्जा किए जा रहे हैं, जिनके पास बेशुमार जमीन है, जिनके पास बेशुमार जायदाद है, उन पर आपका बुलडोजर नहीं चलता। किस तरह का बुलडोजर आपका है? ये अन्याय का बुलडोजर है, अत्याचार का बुलडोजर है, और ये बुलडोजर डेमोक्रेसी के खिलाफ है, ये आम आदमी के खिलाफ है। तो दोस्तों, ये हमारी आज की पहली खबर थी जो मैं आपके सामने रखना चाहता था कि दरअसल हमारे यहाँ जो कुछ इस समय हो रहा है वो मनुष्यता के खिलाफ है, वो धर्म के खिलाफ है, वो राम के खिलाफ है, वो अल्लाह के खिलाफ है, वो हनुमान के खिलाफ है, वो सब जितने लोगों का आप नाम ले लीजिए, देवी देवता के नाम पर, महापुरुष के नाम पर, महात्मा के नाम पर, सबके खिलाफ है। ये सभ्यता के खिलाफ है। समाज को हिंसक बनाया जा रहा है, समाज को टकराव में डाला जा रहा है, लोग नहीं चाहते फिर भी जबरदस्ती उन पर इंपोज किया जा रहा है। और HafteKiBaat की हमारी दोस्तों दूसरी खबर है कि जिग्नेश मेवाणी, गुजरात के एकमात्र एकमात्र निर्दलीय विधायक, उनको बुधवार को गिरफ्तार कर लिया गया। उनको गिरफ्तारी नहीं किया गया, असम की पुलिस आई, बानासकांठा जो गुजरात का एक जिला है, वहां से उनको उठाया और वो हवाई जहाज से ले गई असम, और वहां से गुवाहाटी से उनको कोकराझार सड़क के रास्ते ले जाया गया। और अभी पता चला है कि उनको आ, आ, पुलिस हिरासत में आ, उनको रखा गया है। अब आगे जमानत की कार्रवाई पर क्या कदम उठाया फैसला होगा ये हम नहीं बता सकते, ये अदालती प्रक्रिया है। लेकिन अचरज की बात है कि उनको कोकराझार इलाके के एक स्थानीय नेता के द्वारा एफआईआर जो दर्ज कराया गया, उस एफआईआर पर आनंद फानन में कार्रवाई की गई। आनंद फानन में कार्रवाई की गई वो ये कि उन्होंने प्रधानमंत्री के खिलाफ एक ट्वीट किया है और वो ट्वीट पर उन्होंने कंप्लेन किया था, एफआईआर किया था, जिसके तहत उनको बताया जाता है कि गिरफ्तार। कुछ इस तरह के और भी ट्वीट थे जिनका हवाला दिया गया है। और इस तरह ट्वीट करने पर एक विधायक को, जनप्रतिनिधि को, आप उनके ट्वीट की भाषा पर, कंटेंट पर असहमत हो सकते हैं, लेकिन गिरफ्तारी के लिए एफआईआर करना कराना किस तरह का कदम है? क्या ये डेमोक्रेटिक है?
वो भी एक विधायक या एक आम आदमी किसी के भी खिलाफ। मुझे याद आता है दोस्तों कि विनोद दुआ, बहुत जाने माने पत्रकार जब जो अब हमारे बीच नहीं है, उनको भी इसी तरह के ट्वीट और इसी तरह के कमेंट्स जो उन्होंने किए थे यूट्यूब चैनल पर, उसको लेकर और टेलीविजन पर भी, इसको लेकर हिमाचल प्रदेश के सुदूर इलाके में एफआईआर कराया गया और उनको गिरफ्तारी की तलवार लटकने लगी। माननीय अदालत के हस्तक्षेप के बाद, चूंकि वो एक बहुत ही प्रसिद्ध मीडिया पर्सन थे और हम लोगों के दोस्त भी थे और उन लोगों के पत्रकारों ने भी काफ़ी इस पर प्रदर्शन किया, इस पर प्रोटेस्ट किया, अंततः उनको न्यायालय से एक राहत मिली और किसी तरह उनकी गिरफ्तारी टली दोस्तों। और दुर्भाग्यवश बाद के दिनों में पति पत्नी दोनों दोनों का इंतकाल हो गया कोरोना और कोविड से जुड़ी कॉम्प्लिकेशन में। तो विनोद दुआ की केस भी मुझे जिग्नेश मेवाणी की इस केस के साथ याद आ रही है, जिनको अभी हाल में कोकराझार पुलिस ने गिरफ्तार किया, असम पुलिस ने गिरफ्तार किया। तो ये दिलचस्प बात यह है कि जिग्नेश मेवाणी को गिरफ्तार किया गया है और वो बहुत ज़बरदस्त कैंपेनर हैं गुजरात इलेक्शन में, और माना यह जाता है कि भले ही वो निर्दलीय हैं लेकिन मुख्य विपक्षी कांग्रेस पार्टी की तरफ से वो कैंपेन करेंगे, कैंपेनर उसके हैं। तो ये भी एक देखने की बात है कि क्या एक दलित समाज से आने वाले प्रखर नेता, बेहद मुखर नेता को इलेक्शन से ऐन पहले गिरफ्तार करने की ये कोई परियोजना है, कोई योजना है, हम नहीं जानते कि इसके पीछे और क्या कहानी है, लेकिन बहुत राजनीतिक रूप से ये संवेदनशील मामला लगता है। ये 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 कोई आसान और बहुत ही सहज नहीं दिखने वाला मसला है, बहुत जटिल है। देखिए आगे आगे होता क्या है। और बिल्कुल आखिर में दोस्तों HafteKiBaat में संक्षिप्त खबर एक और आपके सामने, वो ये कि इंडियन एक्सप्रेस ने एक बहुत दिलचस्प खबर छापी है और मैं या आप कोई भी पढ़ेगा तो ताजुब करेगा कि फैज़ अहमद फैज़ ग्लोबल यानी वैश्विक कविता, वैश्विक कविता के एक महानतम हस्ताक्षर फैज़ अहमद फैज़ साहब की दो कविताओं को टेंथ क्लास सीबीएसई का जो पाठ्यक्रम है, जो करिकुलम है अपना, वहाँ पर टेंथ क्लास की जो किताब है उसमें उनकी दोनों कविताएं जो थी उनको बाहर कर दिया गया है। यानी फैज़ अहमद फैज़ साहब भारतीय समाज में सीबीएसई पढ़ने वाले, सीबीएसई से जो पढ़ने वाले टेंथ क्लास के बच्चे हैं जिनके लिए कोर्स की कुछ बुक्स रिकमेंडेड थी, उन किताबों में अब फैज़ साहब को नहीं पढ़ाया जा सकेगा। तो ये हालत है। वो फैज़ साहब जिनकी शायरी, जिनके नज़्म, जिनके तमाम जिनकी कविताएं पूरी दुनिया में पढ़ी जाती हैं, न जाने दुनिया की कितनी भाषाओं में उनके अनुवाद हैं। उर्दू की बात छोड़िए, अंग्रेजी, फ्रेंच, जर्मन, रशियन, चाइनीज, जितनी भाषाओं का नाम लीजिए उन सभी भाषाओं में उनके अनुवाद हैं, दुनिया उनको पढ़ती है। लेकिन भारत जिसे वो मोहब्बत करते थे, जिस देश को मोहब्बत करते थे, पाकिस्तान के शासकों के खिलाफ बोलते थे, पाकिस्तान में जब तानाशाही थी जेल में होते थे। और वैसे फैज़ अहमद फैज़ साहब को, उनकी कविता को हमारे पाठ्यक्रम से, हमारे बच्चों से दूर किया गया है। नमस्कार दोस्तों, आदाब, सत श्री अकाल।